हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे YouTube channel Meals and Gadgets में स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम अनार के बारे में बात करेंगे। अनार एक बहुत ही टेस्टी फल होता है। ये हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। अनार के दाने पेट के विभिन्न रोगों में रामबाण दवा का काम करते हैं। लेकिन अनार के साथ केवल एक ही प्रॉब्लम है, इसे छीलने में बहुत टाइम लगता है। अनार को छीलने में हमारे हाथ लाल हो जाते हैं और अनार को छीलने के दौरान जहाँ जहाँ छींटें पड़ती हैं वहाँ पर लाल धब्बे पड़ जाते हैं। इसलिए अनार का दाना निकालना एक बहुत टेंशन का काम है। आज हम अनार के दाने निकालने की तीन सरलतम विधियाँ बताएंगे और तीन तरह से ही फटाफट इन दानों से जूस निकालना बताएंगे। अनार के दानों से जूस निकालने के बाद इसके दाने की गुठलियों से हम बहुत ही स्वादिष्ट चूरन अनारदाना हाजमा बटी भी बनाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, हम अनार को प्रोसेस करना शुरू करते हैं। सबसे पहले अनार खरीदते समय ये देख लें कि अनार दागी ना हो और इसकी स्किन चमकदार हो। अब अनार को अच्छे से धोकर पोंछ लें। अब हम चाकू की सहायता से अनार के टॉप को काट लेंगे। हमने चाकू से अनार के टॉप को काट कर अलग कर लिया है। अनार का टॉप काटने के बाद अब अनार के बीच का पोर्शन, जिससे अनार की सभी फाँकें जुड़ी होती हैं, हम इसे काट कर निकाल देंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमने अनार के बीच का पोर्शन निकाल दिया है। चाकू की सहायता से अनार के बीच का पोर्शन निकालने के बाद अब अनार में जहाँ जहाँ उठा हुआ भाग मालूम हो रहा है वहाँ पर हम चाकू से ऊपर से लेके नीचे तक हल्का सा कट लगा देंगे ताकि हम अनार की फाँकें अलग-अलग कर सकें। हमें ये कट बहुत हल्का लगाना है, कट गहरा नहीं लगाना है। कट केवल अनार के छिलके में लगना चाहिए। पूरे अनार में हल्का सा कट लगाने के बाद अब हम इसे हल्का सा पुश करके अनार की सभी फाँकें खोल लेंगे। हमने अनार की सभी फाँकें खोल ली हैं। अब एक जिपर पॉलीथिन में हम अनार की फाँकों को पीछे से पुश करते हुए डालेंगे। देखिए, हम फाँकों को पुश कर करके पॉलीथिन में डालते जा रहे हैं। अनार की निकाली हुई सभी फाँकों को जिपर पॉलीथिन में डालने के बाद हम पॉलीथिन की जिप को बंद कर देंगे। अब हम अनार की सभी फाँकों को पॉलीथिन सहित दिखाए गए तरीके से 30 सेकंड तक रगड़ेंगे। हमें 30 सेकंड तक अनार की फाँकों को पॉलीथिन सहित अच्छी तरह रगड़ना है। 30 सेकंड हो चुके हैं। अब हम जिपर को खोल कर देखेंगे। देखिए, हमारे अनार के दाने बहुत ही आसानी से निकल चुके हैं और हमारे हाथ भी बिल्कुल साफ़ हैं। कहीं पर भी अनार के दाने की एक भी बूंद का छींटा नहीं पड़ा है। अनार की कुछ फाँकों में दो चार दाने रह गए हैं, इन्हें हम निकाल लेंगे। अब आप बेफिक्र होकर चाहे जितने अनार के दाने निकाल सकते हैं। ये काम तो बच्चे भी बहुत मन से करेंगे। हमारे अनार के दाने निकल चुके हैं। अब हम इन दानों से जूस निकालेंगे। जिस जिपर में हमने अनार की फाँकें डालकर अनार के दाने निकाले थे, हम अनार के दानों को एक बार फिर से उसी जिपर में डालकर जिपर को लॉक कर देंगे। जिपर का लॉक लगाने से अनार का निकला हुआ जूस पॉलीथिन से बाहर नहीं आएगा। अब हम एक बेलन से इन सभी दानों को बहुत आराम से बेलेंगे।
अनार के दानों को बेलन से बेलने से ये दाने दबेंगे और जूस छोड़ देंगे। धीरे धीरे अनार के सभी दाने बेलन से दबकर जूस छोड़ देंगे और हमें अनार का फ्रेश जूस मिल जाएगा। हमने अनार के सभी दानों को बहुत आराम से बेल लिया है और अनार के सभी दानों ने अपना जूस छोड़ दिया है। अब हम जूस को स्टेनर से छान लेंगे। देखिए, जितनी आसानी से हमने अनार का जूस निकाला है उतनी आसानी से ही हम इसे छान रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स, बिना किसी झंझट के हमारा अनार का जूस तैयार हो चुका है। अनार के दानों की बची हुई गुठलियों को हम फेंकेंगे नहीं, इन्हें हम संभाल कर रखेंगे। अनार की बची हुई गुठलियों से हम हाजमेदार चूर्ण की चटपटी गोलियां बनाएंगे। हमने फर्स्ट मेथड से अनार के दाने निकाल कर उनका जूस निकाल लिया है। अब हम दूसरे मेथड से अनार के दाने निकालेंगे। इसके लिए सबसे पहले हम अनार के टॉप को काट लेंगे। अनार के टॉप को काटने के बाद अनार के बीच के उस पोर्शन को हम चाकू की सहायता से काट कर निकाल देंगे, जिससे अनार की सभी फाँकें जुड़ी होती हैं। देखिए, हमने अनार को बीच से साफ़ कर दिया है। अब अनार में जहाँ जहाँ उठा हुआ भाग मालूम हो रहा है उस पोर्शन में हम ऊपर से लेके नीचे तक हल्का सा कट लगा देंगे। ये कट हमें केवल अनार के छिलके में लगाना है। फ्रेंड्स, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सही समय पर हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन पाने के लिए Bell Icon प्रेस करें। हमने पूरे अनार में कट लगा दिया है। अनार में कट लगाने के बाद हम अनार की फाँकों को खोल लेंगे, लेकिन इस बार हम अनार की फाँकों को अलग-अलग नहीं करेंगे। अनार की फाँकों को खोलने के बाद अनार में थोड़ी सी सफ़ेद झिल्ली होती है, इसे भी हम निकाल देंगे। हमने अनार की फाँकों को खोलकर इसकी सफ़ेद झिल्ली को हटा दिया है। अब हम अनार की खुली हुई फाँकों को उल्टा करके हथेली पर रख लेंगे और इस पर किसी भारी चीज़ से चोट करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हम बेलन से अनार पर लगातार चोट कर रहे हैं और रिज़ल्ट आपके सामने है। बहुत ही आसानी से अनार अपने दाने छोड़ रहा है। अनार के दाने बहुत ही आसानी से बाहर निकल रहे हैं। हमने अनार के सभी दाने बहुत ही आसानी से बाहर निकाल लिए हैं। अब हम अनार का जूस भी किसी दूसरे मेथड से निकालेंगे। इसके लिए हम एक बोल पर स्टेनर रख देंगे और स्टेनर में हम अनार के सभी दानों को पलट देंगे। स्टेनर में अनार के सभी दानों को पलटने के बाद अब हम इन्हें किसी बर्तन से दबाते हुए मैश करेंगे। अनार के दानों को दबाने या मैश करने के लिए आप मैशर, कलछी या किचन का जो भी बर्तन जो आपको सूट करे आप उसका प्रयोग कर सकते हैं। इसका मेथड ये है कि दाने स्टेनर से रगड़ रगड़ कर क्रश हो जाते हैं और अनार का जूस निकल कर नीचे बोल में आ जाता है। बस हमें अनार के इन दानों को दबाकर रगड़ना पड़ता है। इसमें ज़्यादा मेहनत या ताकत नहीं लगती है। आप बहुत ही आराम से डाइनिंग टेबल पर बैठकर अनार का जूस निकाल सकते हैं और पी सकते हैं। अब हम तीसरे मेथड से अनार से दाने निकालेंगे और दाने निकालकर इन दानों से हम जूस निकालेंगे। अनार से दाने निकालने का हमारा तीसरा मेथड बहुत ही सिंपल और शॉर्टेस्ट है। इसके लिए हमें कुछ भी नहीं करना है, बस हमें अनार को बीच से दो भागों में काटना है।
anar को बीच से दो भागों में काटने के बाद हम ना इसकी फाँकें अलग करेंगे और ना ही इसकी सफाई करेंगे। बस हम anar का आधा हिस्सा उठाकर हथेलियों पर उल्टा रखेंगे और anar के इस आधे हिस्से को किसी चीज़ से पीटना शुरू करेंगे। anar के इस आधे हिस्से को हम कलछी से पीट रहे हैं और देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही आसानी से हमारे anar के दाने निकल चुके हैं। इसी तरह हम anar के बचे हुए आधे हिस्से को भी पीट पीट कर इससे दाने निकाल लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही आसानी से हमारे पूरे anar के दाने निकल चुके हैं। अब हम anar के दानों से जूस निकालेंगे। शॉर्टेस्ट तरीके से anar के दानों का जूस निकालने के लिए हम anar के इन दानों को मिक्सर ग्राइंडर में डाल देंगे और पल्स मोड में दो बार मिक्सी को चलाकर हम इसे छान लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, anar के पीसे हुए दानों को हम स्ट्रेनर में छान रहे हैं। हमने anar के इन दानों से जूस निकाल लिया है। स्ट्रेनर में बचे हुए इस मटेरियल को हम संभाल कर रखेंगे। देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही आसानी से बिना मेहनत के हमने anar का फ्रेश जूस निकाल लिया है। अब जूस निकालने के बाद बची हुई anar के दानों की गुठलियों से हम बहुत ही टेस्टी और हाजमेदार चूरन की गोलियाँ बनाएंगे। इन गुठलियों में बहुत से विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं और इन गुठलियों में थोड़ा सा anar का जूस भी रह जाता है, इसलिए ये बहुत टेस्टी भी लगता है। सबसे पहले एक दिन की चटक धूप में हम इन गुठलियों को सुखा लेंगे। इसके बाद रात भर हम इन्हें पंखे में रखेंगे। अगले दिन ये गुठलियाँ बिल्कुल सूख जाएंगी। अब एक मिक्सी जार में हम थोड़े से साबुत मसाले डालेंगे। हमने मिक्सी जार में एक टीस्पून जीरा, एक टीस्पून सौंफ, आधा टीस्पून अजवाइन, दो बड़ी इलायची के दाने छिलका हटाकर और चार पांच लौंग डाली है। अब हम मिक्सी जार में anar के दानों की गुठलियाँ डाल देंगे। ये एक किलो anar के दाने की गुठलियाँ हैं। हमने मिक्सी जार में anar की गुठलियाँ डाल दी हैं। अब हम मिक्सी जार में डेढ़ टीस्पून खटाई, एक टीस्पून ऊपर तक काला नमक, वन फोर टीस्पून हींग, एक टीस्पून भुना जीरा पाउडर और वन फोर टीस्पून काली मिर्च पाउडर डाल देंगे। अगर आपके पास पेपरमेंट हो तो इसमें आधा पिंच पेपरमेंट डाल दें। अगर आपके पास पेपरमेंट नहीं है तो इसमें एक पैक पोलो टॉफ़ी का खोल कर डाल दें। हमने सभी मटेरियल को पीस लिया है और एक प्लेट में शिफ्ट कर लिया है। अब हम इस पिसे हुए मटेरियल में एक बोल पिसी चीनी डालकर मिला देंगे। हमने चीनी को मिला दिया है। अब हम इस मटेरियल में दो छोटे नींबू का रस निकाल कर थोड़ा-थोड़ा डालेंगे और इसे चला मिलाकर अच्छी तरह गूँथ लेंगे और गूँथने के बाद इसका डो तैयार कर लेंगे। अगर आपके पास टाइम कम है तो आप इसका डो ना बनाएं, इसे चूर्ण के रूप में ही एक एयर टाइट बॉक्स में भर लें। इस मटेरियल में सभी चीज़ें हाजमे की हैं और स्वाद बढ़ाने वाली हैं, लेकिन हम यहाँ पर चूर्ण नहीं, हाजमेदार गोलियाँ बना रहे हैं। इसके लिए हम एक प्लेट में दो टीस्पून पाउडर शुगर डालेंगे और फैला लेंगे। पाउडर शुगर पर हम एक टीस्पून गोले का बुरादा डालेंगे।
और इसे चलाकर मिला देंगे। अब हम तैयार डो से गोलियां बना बनाकर चीनी और गोले के बुरादे में डाल देंगे और इन्हें थोड़ा सा हिला लेंगे। हमारी सभी गोलियों पर चीनी और गोले का बुरादा बहुत अच्छी तरह कोट हो जाएगा। देखिए, हमारी सभी गोलियों पर पाउडर शुगर और गोले का बुरादा कोट हो चुका है। इन सभी स्वादिष्ट हाजमेदार गोलियों को हम एक कंटेनर में भर लेंगे और कंटेनर में हम ऊपर से चीनी और गोले का बुरादा डाल देंगे। इससे ये गोलियां आपस में चिपकेंगी नहीं। ये गोलियां टेस्टी के साथ साथ बहुत ही अधिक हाजमेदार होती हैं। फ्रेंड्स, anar को प्रोसेस करने का ये तरीका आपको कैसा लगा? यदि आप भी इस तरीके से anar को प्रोसेस करें तो प्लीज़ हमें कमेंट करके अवश्य बताएं। हमें आपके अमूल्य सुझाव और कमेंट्स का इंतज़ार रहता है। फ्रेंड्स, anar को प्रोसेस करने का वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, Bell Icon प्रेस करें। हमारी अन्य स्वादिष्ट रेसिपीज़ के वीडियो के लिंक इस वीडियो के अंत में और आई बटन में पड़े हुए हैं। Thank you for watching.